So hey guys, welcome to this video. And इस लाइव ट्रेडिंग वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं 9 सितंबर की, यानी कि आज के दिन में जो हमारे ट्रेड रहे उस ट्रेड का लॉजिक क्या रहा, पूरा लॉजिक एक्सप्लेन करूंगा, प्लस मैंने किस तरीके से उन ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था एंड उसमें क्या प्रॉफिट एंड लॉस रहा, सब कुछ मैं आपको इसमें डिटेल में बताने वाला हूँ। नेट टू नेट कितना प्रॉफिट रहा है, कितना लॉस रहा, जो भी है आप लोगों के साथ मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बहुत सारी लर्निंग मिलेगी। ज़्यादा फोकस आपको लर्निंग पे करना है, जितना आप सीखोगे उतना ही आप जो है आने वाले टाइम के अंदर कमा पाओगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले आज डेट देख सकते हो, आज जो डेट है वो है 9 सितंबर, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आज जो मैंने ट्रेड लिए उसका लॉजिक क्या रहा, किस तरीके से मैंने उसको ट्रेड को एग्जीक्यूट करा और क्या प्रॉफिट एंड लॉस है, सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले देख सकते हो मार्केट की कल की जो क्लोजिंग प्राइस थी वो थी समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास। इस बॉक्स के अंदर मैंने क्लोजिंग क्लोजिंग हमने देखी थी और कल जो मैंने एनालिसिस वीडियो के अंदर भी बताया था कि इस बॉक्स के अंदर से अगर निकल के ऊपर की तरफ जाएगी तो हम कॉल की पोजीशन में बैठेंगे। मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। हमने क्या प्लान किया था, इस बॉक्स के अंदर ओपन होती है और यहाँ से ऊपर निकलेगी हम कॉल की पोजीशन में बैठेंगे, यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ पंद्रह का लेवल क्रॉस करते हैं हम कॉल की पोजीशन में बैठेंगे। लेकिन हुआ क्या, आज मार्केट देख सकते हो ऑलरेडी बहुत बड़ा गैप अप हुआ। यहाँ से अगर मैं पॉइंट वाइज बात करूँ तो यहाँ से अगर हम गैप अप की अगर प्राइस यहाँ से देखें क्लोजिंग प्राइस से समवेयर अराउंड जो कल का हाई था, एंड वहाँ से अगर हम क्लोजिंग प्राइस देखें तो ऑलमोस्ट ओपनिंग प्राइस तक देखेंगे तो इतना पॉइंट हमको दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट या फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी हंड्रेड पॉइंट के आसपास हमको जो है यहाँ पर गैप अप मार्केट ओपन होता हुआ नजर आया है, ठीक है। हंड्रेड हो गया या फिर वन हंड्रेड टेन इसके आसपास हमको गैप अप होता हुआ नजर आया है, ठीक है। यानी कि एक चीज़ आप समझो, कल हुआ क्या था, ज़्यादातर लोग क्योंकि end of the day market क्या रहा था, इसका कल का ट्रेंड देखोगे मार्केट एक फ्लैग पैटर्न बनाकर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया था और इस लेवल के आसपास बहुत सारे लोग बी टी एस टी लेके गए होंगे, यानी बहुत सारे लोग यहाँ पर कॉल बाय करके गए होंगे, जो भी जो भी समझदार लोग होंगे सारे लोग कॉल बाय करके गए थे, ठीक है। एंड जैसे ही मार्केट गैप अप हुआ तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने जो है अपना बी टी एस टी एग्जिट किया। तो यहाँ पर सब लोग क्या किया, सब लोगों ने अपनी प्रॉफिट बुकिंग करी। जिन लोग कल कॉल बाय करके गए वो सारे लोग अपना प्रॉफिट बुकिंग करी। एंड उसके अलावा देखें मार्केट जो है दो दिन से ऑलरेडी गैप अप होने के बाद इतना ट्रेंड कर चुका है और आज भी देख सकते हो इतना गैप अप होने के बाद जो है ज़्यादातर इतने गैप अप हो जाते हैं उसके बाद जो है प्राइस सस्टेन नहीं करती है जनरली, ठीक है। ये गैप अप की थ्योरी मैं आने वाले टाइम के अंदर आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से गैप अप को ट्रेड किया जाता है। लेकिन फिलहाल अभी आज के ट्रेड की बात करें तो मैंने यहाँ पर सिंपल लॉजिक क्या दिखाया था आपको कि जैसे ही पाँच मिनट की एक कंफ्यूजन कैंडल बनी, ठीक है। यहाँ पर अगर पाँच मिनट के अंदर देखोगे, पाँच मिनट का सबसे पहले वॉल्यूम देख लो, वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हैवी था, ठीक है। पाँच मिनट के अंदर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम हैवी था, यानी कि जितने भी बी टी एस टी वाले थे सब लोग जो है प्रॉफिट बुक कर चुके थे, वो सारे लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट कर चुके थे, ठीक है। उसके बाद देखो, उसके बाद मार्केट का ट्रेंड डिसाइड होता है कि मार्केट को किस तरफ जाना। तो जैसी पाँच मिनट का इसने लो ब्रेक किया, यहाँ पर जैसे पाँच मिनट का लो ब्रेक किया था, यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ नब्बे का लेवल, ठीक है, क्योंकि 900 पे ऑलरेडी रेजिस्टेंस था, 925 का इसने हाई लगाया था और यहीं से गिरावट हो रही थी। एंड जैसे प्राइस ने इसका लो यहाँ पर ब्रेक किया, मैंने आपको मॉर्निंग में ही टेलीग्राम चैनल के अंदर भी अपडेट किया था नौ बजकर इक्कीस मिनट पर, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। एंड जैसे प्राइस ने इस लो ब्रेक किया तो मैंने यहाँ पर जो है एक लॉट बाय किया था पुट ऑप्शन। मैंने पुट कौन सा लिया था, मैंने पुट लिया था अट्ठारह हज़ार का, ठीक है, अट्ठारह हज़ार का इन द मनी पुट लिया था, सौ डेढ़ सौ पॉइंट इन द मनी लिया था, ताकि जिससे क्या होता है कि प्रीमियम थोड़ा सा डीके नहीं होता है, प्रीमियम का बेनिफिट हो जाता है। तो इसलिए वजह मैंने जो जो स्ट्राइक प्राइस चूज़ करी थी वो अठारह हज़ार का पुट मैंने लिया था, जो कि हंड्रेड टू हंड्रेड के अराउंड कुछ चल रहा था, ठीक है। उसके बाद हम देखें यहाँ पर तो सबसे पहले मैं आपको टेलीग्राम चैनल के अंदर दिखा देता हूँ। आप लोगों ने ज्वाइन किया होगा तो मॉर्निंग में ही मैंने आपको नौ बजकर इक्कीस मिनट पर पहला ही पोस्ट मेरा यही था। निफ्टी के अंदर मार्केट ओपन होने के बाद देखो नौ बजकर इक्कीस मिनट पे ही पोस्ट कर दिया था। एक मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट था ये, और यहाँ पर बताया था कि जैसी प्राइस इसका लो ब्रेक करे या फिर इसका सत्रह हज़ार नौ सौ पच्चीस का हाई ब्रेक करे तो कॉल बाय करेंगे, या फिर इसका लो ब्रेक करे यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ नब्बे का लेवल नीचे की तरफ क्रॉस करे तो पुट बाय करेंगे, ठीक है। यहाँ पर एरो बनाकर मैं आपको समझा चुका था। एंड जिन लोगों ने इसको देखा ऑलमोस्ट एक एक सौ उनतीस लोगों ने यहाँ पर अभी तक देख चुके हैं, लेकिन मॉर्निंग में ऑलमोस्ट पचास सौ लोगों ने देखा होगा। एंड जिन लोगों ने नीचे की नीचे की तरफ एंट्री मिली तो लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने पुट भी बाय किया, ठीक है। तो पहला ट्रेड यहाँ पर हमारा एग्जीक्यूट हुआ। मैं अभी एग्जीक्यूटेड जो क्वांटिटी है वो जो आपको ट्रेड लिया वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले ट्रेड का लॉजिक आपको समझ में आएगा किस तरीके से गैप अप हुआ और पहले ही पाँच मिनट के अंदर एक कंफ्यूजन कैंडल और उसके बाद जो नीचे की तरफ सेलअप आया, ठीक है। लेकिन एक चीज़ समझो, यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस क्या था, स्टॉप लॉस होना चाहिए हमारा ये जो फर्स्ट पाँच मिनट की कैंडल है इसका हाई, तो ऑलमोस्ट छत्तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस था, यानी कि ठीक है, यानी कि ज़्यादा कोई बड़ा स्टॉप लॉस नहीं दिख रहा है, छत्तीस पॉइंट का विच is okay, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक हम देखें तो छत्तीस पॉइंट का हमारा स्टॉप लॉस था। तीस पॉइंट जनरली हम वैसे भी लगाते हैं और छः पॉइंट एक्स्ट्रा थे, तो चलो कोई बात नहीं, छत्तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस हम लेने के लिए तैयार थे, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं अभी आपको ऑर्डर हिस्ट्री दिखाऊं पहले ट्रेड की तो किस तरीके से रहा। तो पहला ट्रेड आप देखोगे आज का ये रहा। एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर रिफ्रेश करके दिखाओ, तो एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है। ऑलराइट, तो रिफ्रेश हो रहा है, तब तक आप देखोगे ये रिफ्रेश हो गया। अभी मैं यहाँ पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर एंड यहाँ पर आप देखो, ठीक है, पहला जो ट्रेड था उसमें क्या रहा, ठीक है, टाइमिंग भी आपको मैं दिखा देता हूँ एग्जैक्टली मैंने किस टाइम पर लिया, ऑर्डर डिटेल। अब यहाँ पर आप देखोगे ये देख सकते हो टाइम कितनी बजे मैंने लिया है, आज का अपडेट है, डेट भी देख सकते हो नौ नौ सितंबर एंड दो हज़ार बाईस एंड यहाँ पर टाइम देख सकते हो नौ बजकर इक्कीस मिनट, ठीक है, नौ बजकर इक्कीस मिनट पॉइंट तैंतीस सेकंड पर मैंने जो है यहाँ पर ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, ठीक है। प्राइस कौन सी प्राइस पर लिया, एक सौ नब्बे पॉइंट साठ की प्राइस पर मुझे मिला, एक को एक लॉट के साथ लिया। डेफिनेटली आप लोगों को पता है मैं क्वांटिटी, ये जो मेरा जो अकाउंट है इसके अंदर सिर्फ बहुत ही मिनिमम मैं मार्जिन रखता हूँ, बहुत ही छोटा अमाउंट के साथ ट्रेड करता हूँ। सिर्फ इसमें जो मैं ट्रेड करता हूँ इस अकाउंट के अंदर सिर्फ एक लॉट के साथ ही ट्रेड करता हूँ और ये सिर्फ आपके लिए ही ट्रेड करता हूँ, लर्निंग पर्पज़ के हिसाब से मैं ये सारे ट्रेड करके आप लोगों के साथ में शेयर करता हूँ, ठीक है, जिससे कि आप लोग कुछ सीख पाओ, ठीक है। यहाँ पर मेरा मकसद आपको प्रॉफिट या फिर लॉस दिखाना नहीं है, मेरा मकसद आपको जो है लर्निंग देना है किस तरीके से लाइव मार्केट के अंदर ट्रेड किया जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लेते हुआ क्या था। लेकिन यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो टारगेट क्या था पहले वो बता देता हूँ, क्योंकि माइंडसेट पहले डिसाइड होना चाहिए कि आप छोटी सी स्कैल्पिंग के लिए बैठे हो या फिर बड़े टारगेट के लिए बैठे हो, ये चीज़ आपको पहले क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो आज जो मैं बैठा था बड़े टारगेट के लिए बैठा था, क्योंकि दो दिन से ऑलरेडी इतना गैप अप होकर ऑलरेडी प्रॉफिट हो चुका है, तो आज शानदार सेलिंग हमको देखने को मिल सकती थी, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे क्रॉस किया, लेकिन हमारा जो फर्स्ट लेवल था, जो कि फर्स्ट सपोर्ट लेवल था, जो कि मैंने आपको टेलीग्राम चैनल के अंदर भी ये सपोर्ट दिया था, वो टारगेट तो हमारा हिट हुआ, यानी कि टारगेट वन हिट हुआ। तो अब हम जो है यहाँ तक का यानी कि थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस नहीं ले सकते, क्योंकि पहले ही टारगेट हमारा हिट हो गया। फिर उसके बाद क्या हुआ, एक डोजी कैंडल बनी, फिर एक मॉर्निंग स्टार पैटर्न। मैंने यहाँ पर क्वांटिटी एग्जिट नहीं करी थी, लेकिन स्टॉप लॉस को मैं ट्रेल कर चुका था, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो टारगेट वन हिट हुआ है, तो अब स्टॉप लॉस है यानी कि थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस नहीं हो सकता। उसके बाद जैसी प्राइस में एक रेड कैंडल बनी, यहाँ तक मैंने एग्जिट नहीं किया था, मैं वेट कर रहा था, क्योंकि यहाँ से फिर से रिवर्सल नीचे की तरफ कंटिन्यू हो सकता था।
एंड फाइनली जैसे ही मॉर्निंग स्टार का यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, यानी कि जो ये जो कैंडल में जो गिरावट हुई थी एंड इस गिरावट के बराबर यहाँ पर जब ये कैंडल बनी तो इस कैंडल में जो है मैं यहाँ पर एग्जिट कर चुका था, ठीक है। इस कैंडल के अंदर मैंने एग्जिट किया, यानी कि जो मेरा प्रॉफिट था ऑब्वियसली वो तो चला गया, यानी कि अगर मैं मॉर्निंग में प्रॉफिट देखूँ वन पे मैंने खरीदा था, अठारह हज़ार का पुट ऑप्शन खरीदा था करंट एक्सपायरी, और उसका जो टारगेट वन हिट हुआ तब मुझे प्रॉफिट हुआ ऑलमोस्ट टेन पॉइंट के आसपास का, यानी कि वन नाइन्टी पे खरीदा था दो सौ के आसपास या फिर दो सौ पाँच, दो सौ पाँच या फिर दो सौ चार के आसपास का, यानी कि दस बारह पॉइंट का मुझे प्रॉफिट हो रहा था। लेकिन मैं टारगेट के लिए बैठा था कि जो प्रीवियस डे का हाई है, यानी कि इस बॉक्स तक का टारगेट, यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ तक का मैं टारगेट यहाँ पर प्लान करके चल रहा था कि यहाँ तक प्राइस जो है आ सकती है, जिसकी वजह से मैं बड़े टारगेट के लिए बैठता हूँ तो उस टाइम पर मैं जो है छोटे छोटे प्रॉफिट को नहीं देखता हूँ, ठीक है। और इसकी वजह से यहाँ पर जो है मेरे को छोटा सा लॉस, यानी कि आठ दस, दस बारह पॉइंट का मुझे लॉस हुआ होगा, ठीक है। चलिए अभी ऑर्डर हिस्ट्री में देखते हैं कि मैंने इस पोजीशन को कहाँ पर एग्जिट किया था, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं देखूंगा सेकंड ट्रेड की अगर मैं बात करूँ तो इस ये जो मैंने लिया था वो प्राइस थी, यानी कि 190 पे मैंने लिया था और 178 पे मैंने एग्जिट किया था, ठीक है। तो पहले ट्रेड के अंदर देखें तो बेसिकली हम प्रॉफिट में थे, लेकिन मैं बड़े टारगेट के लिए बैठा था, इसकी वजह से मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस गया, ठीक है। मेजर स्टॉप लॉस नहीं गया बट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ पर चला गया। तो कितने पॉइंट का मुझे लॉस हुआ, 190 से देख सकते हो तो 178 ऑलमोस्ट 12 पॉइंट का मुझे यहाँ पर 12 पॉइंट के आसपास का लॉस हुआ। तो बारह इंटू पचास कर सकते हो, ऑलमोस्ट सात सौ आठ सौ रुपये के आसपास का मुझे कुछ लॉस हो रहा होगा, ठीक है। ठीक है, पहला ट्रेड यहाँ पर खत्म हुआ। फिर उसके बाद आगे हम बात करते हैं, उसके बाद सेकंड ट्रेड किस तरीके से रहा, क्योंकि मेरा जो मेजर जो आज का डे में जो डिसाइड करके बैठा था, डेफिनेटली मुझे लग रहा था कि मार्केट बेरिश जाने वाला है, मार्केट गिरने वाला है, ठीक है, क्योंकि प्राइस यहाँ से ऊपर तो जा रही थी, क्योंकि मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस तो यहाँ पर चला गया था, ठीक है। उसके बाद प्राइस में वॉल्यूम में देखोगे तो वॉल्यूम में मुझे गिरावट कंटिन्यूसली नीचे की तरफ देखने को मिल रही है, यानी कि प्राइस ऊपर तो जा रही है लेकिन कोई बड़ी पार्टी इंटरेस्टेड नहीं है, कोई इसको खरीदने में ऊपर में ऊपर में ऊपर मार्केट को ऊपर ले जाने में इंटरेस्टेड नहीं है, यानी कि मार्केट भी लग रहा था कि बेरिश है, लेकिन by any chance stop loss trailing stop loss गया, कोई दिक्कत नहीं। फिर क्या हुआ, सेकंड ट्रेड किस तरीके से रहा वो आप समझो। सेकंड ट्रेड रहा, यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ जा रही है, तो यानी कि इस, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जो है काफ़ी अच्छा सपोर्ट ले रही थी, दो बार यहाँ पर सपोर्ट लिया। एंड फाइनली यहाँ पर आप देखोगे जो डे का हाई था, एग्जैक्टली डे हाई के आसपास हमको एक डोजी कैंडल देखने को मिली। उसके बाद एक यहाँ पर बहुत बड़ी मोरूबोजू कैंडल, ठीक है, पाँच मिनट के अंदर देखोगे मोरूबोजू कैंडल, ओवरऑल तीन ओवरऑल इन तीनों कैंडल्स को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मुझे क्या देखने को मिला, एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग जो है इवनिंग स्टार पैटर्न देखने को मिला। अब ये कैंडल स्टिक पैटर्न है, ये मैं ऑलरेडी आपको टेलीग्राम यहाँ पर टेलीग्राम नहीं सॉरी यूट्यूब पर मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। तो स्ट्रॉन्ग मुझे एक प्राइस एक्शन भी देखना देखने को मिला, क्योंकि स्ट्रॉन्ग यहाँ पर एक सेलिंग जोन है, प्लस यहाँ पर जो है मुझे एक इवनिंग स्टार पैटर्न देखने को मिला, प्लस ये जो ट्रेंड लाइन मुझे दिख रही है इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने को मिला, यानी कि तीन से चार मुझे कंफर्मेशन यहाँ पर दिख रहे थे। उसके बाद फाइनली जो हमारा जो फर्स्ट लेवल था, जो कि पाँच मिनट का जो यहाँ पर इसने लो बनाया था, एग्जैक्टली इस लो के आसपास प्राइस आई। तब मैंने जो आपको टेलीग्राम के अंदर जो सेकंड ट्रेड दिया था, मैंने आपको एंट्री दिलाई थी सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार आठ सौ पिचासी के आसपास, ठीक है। सत्रह हज़ार आठ सौ पिचासी पर मैंने बोला था कि सत्रह हज़ार आठ सौ पिचासी के लेवल नीचे क्रॉस करते हम जो है यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। फिर से मैंने जो पुट लिया है, मैंने जो एंट्री करी थी वो इसी यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनी, ये जो ग्रीन कैंडल बनी और ग्रीन कैंडल के बाद जब नीचे की तरफ जा रही थी तो यहाँ पर समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास एंट्री करी, ठीक है। उस सेकंड ट्रेड में भी हम देख लेते हैं किस तरीके से रहा। एंड सेकंड ट्रेड का अगर मैं आपको दिखाऊँ तो एंट्री यहाँ पर हमारी हो चुकी है। फिर से मुझे जो प्राइस मिली वो काफ़ी अच्छी प्राइस मिली, 179.65 के आसपास मुझे ये ट्रेड यहाँ पर फिर से मिला, ठीक है। एक लॉट फिर से मैंने यहाँ पर लिया एंड उसके बाद देखते हैं इस ट्रेड का रिजल्ट किस तरीके से रहा एंड किस तरीके से हमने टारगेट पर एग्जिट किया था, ठीक है। सेकंड ट्रेड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से फिर हम जो बैठे थे तब मेरा फिर से क्या टारगेट लेवल वन हुआ, target level one level one hit हुआ तो मेरा स्टॉप लॉस पहले यहाँ पर स्टॉप लॉस था, वहाँ से हिट कर यहाँ पर आया, यहाँ से जैसे टारगेट लेवल वन हिट हुआ तब तक मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर कॉस्ट टू कॉस्ट आ चुका था, यानी कि अब मैं इस ट्रेड के अंदर लॉस नहीं कर सकता था। ये जो लॉस मैं आपको बता रहा हूँ ये स्पॉट चार्ट का बता रहा हूँ, यहाँ पे स्पॉट चार्ट पे मैं आप लॉस नहीं कर सकता था। हालांकि प्रीमियम में थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, दो चार दो चार पॉइंट या फिर चार पाँच पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। फिर जैसी प्राइस ने इसको दोबारा यहाँ पर क्रॉस किया, मैं यहाँ पर पोजीशन एग्जिट नहीं किया था, ठीक है, यहाँ पर मैं सिर्फ ट्रेल कर रहा था। फिर से जब प्राइस ने इस लेवल को क्रॉस किया तब मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर आ चुका था। फिर नीचे आई प्राइस, दोबारा इस लेवल को टेस्ट किया, फिर से नीचे की तरफ आई तो फिर मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर आ चुका। फिर उसके बाद दोबारा यहाँ से प्राइस नीचे आई, यानी कि हमारा कौन सा लेवल, ये जो एक इंपॉर्टेंट लेवल था सत्रह हज़ार आठ सौ पैंतीस का लेवल, जो कि मैंने पीछे आपको टेलीग्राम चैनल के अंदर भी ये लेवल मैंने सारे दिए थे। तो इस लेवल को यहाँ पर क्रॉस किया प्राइस ने, फिर से नीचे की तरफ आई एंड ऑब्वियसली हमारा ये जो टारगेट था और सत्रह हज़ार आठ सौ पंद्रह का लेवल, फिर से ये टारगेट हमारा यहाँ पर हिट हुआ, ठीक है। जो मैं मेजर टारगेट के लिए बैठा था यहाँ पर हिट हुआ, लेकिन फिर से मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने एग्जिट नहीं किया। फिर से जब दोबारा प्राइस ऊपर आई तो यहाँ पर तब तब तक आप प्रीमियम देखोगे तो इसी प्रीमियम जो एक सौ वन सेवेंटी नाइन के आसपास हमने बाय किया था वो दो सौ बीस, दो सौ पच्चीस ऑलरेडी यहाँ पर जा दो सौ बीस पच्चीस के आसपास चल रहा था, ठीक है। पर जैसी प्राइस फिर से इस लेवल के ऊपर क्लोज दिया, ठीक है, तो इस जैसे कि ये हमारा लेवल था, इस लेवल को प्राइस ने ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद दोबारा प्राइस इस लेवल को इस लेवल के आसपास कहीं ये कैंडल क्लोज और इस लेवल के ऊपर निकल रही थी, तो इस लेवल के आसपास मैं अपना प्रॉफिट बुक किया, ठीक है। तो इस ट्रेड सेकंड ट्रेड के अंदर मैंने प्रॉफिट कहाँ पर बुक किया, इस लेवल के आसपास, क्योंकि ये जो स्विंग हाई था यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आ चुका था मेरा एंड यहाँ पर जैसे इसने इस लेवल को क्रॉस किया तो यहाँ पर मैंने अपना प्रॉफिट बुक किया था, ठीक है। साढ़े बारह ये टाइम हो सकता है, साढ़े बारह एक के आसपास का कुछ टाइम था एंड इस लेवल के आसपास जो मैंने अपना प्रॉफिट बुक किया था उस टाइम पर मेरा प्रॉफिट अब कितना हुआ है वो हम देख लेते हैं। अभी जो मेरा सेकंड ट्रेड का जो सेकंड ट्रेड का जो हम प्रॉफिट था वो प्रॉफिट हुआ समवेयर अराउंड, मैंने यहाँ पर जो एग्जिट किया है वो दो सौ तेरह के भाव पर मैंने एग्जिट किया, यानी मैंने खरीदा था एक सौ अस्सी के भाव पर एंड दो सौ तेरह के भाव पर मैंने जो है इसको एग्जिट किया, तो यानी कि काफ़ी बड़ा पैसा बना है, ठीक है। लॉस जो हुआ था काफ़ी छोटा पहले लॉस हुआ था, ऑलमोस्ट नब्बे पर खरीदा, वन एटी और बारह पॉइंट का ही लॉस हुआ था, बड़ा लॉस नहीं हुआ, लेकिन जो प्रॉफिट किया था वो काफ़ी अच्छा किया था, इसमें काफ़ी अच्छे पॉइंट हमने कवर किए हैं, ठीक है। ओवरऑल नेट टू नेट देखें तो हम जो पहले में छोटा लॉस में रहे, फिर जो है एक अच्छे प्रॉफिट के अंदर रहे, जो कि हमारा टारगेट था मेजर, जो मैं आज सोच के बैठा था कि मार्केट बेरिश है और नीचे जा सकता है, जिसकी वजह से देख सकते हो कि हमारा जो है यहाँ पर टारगेट हिट हुआ इस लेवल के आसपास। और टारगेट हिट होने के बाद जब रिवर्सल आ रहा था तो इस रिवर्सल के अंदर मैंने अपना स्टॉप लॉस यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस गया, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखो उसके बाद क्या हुआ, मार्केट जो है एक वॉलेटाइल मार्केट बन गया, ठीक है।
इस लेवल के बाद जो है मार्केट देख सकते हो एक बॉक्स के अंदर वॉलेटाइल मार्केट रहा। तो उसके बाद ना तो मैंने कोई ट्रेड आपको भी नहीं दिया, मैंने कोई जो आपको टेलीग्राम के अंदर भी इसके बाद कोई भी ट्रेड नहीं दिया था, सिर्फ दो ही ट्रेड दिए थे निफ्टी के अंदर। एंड मैंने भी दो ही ट्रेड आप लोगों के सामने, जो मैंने ट्रेड आप लोगों को दोनों ट्रेड दिए वो दोनों ही ट्रेड मैंने खुद भी लिए। और एक ट्रेड के अंदर हालांकि आप कुछ लोग कहेंगे कि सर यहाँ पर प्रॉफिट में थे फिर भी लॉस में कैसे चले गए, तो ऑब्वियसली यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस गया है, ठीक है। मेजर स्टॉप लॉस जो डे का हाई था वो स्टॉप लॉस नहीं गया था हमारा, एंड ऑलमोस्ट डे के हाई के आसपास प्राइस आई, लेकिन यहाँ पर हमारा डे का हाई क्रॉस नहीं किया, ठीक है। उससे पहले ही प्राइस रिवर्सल कर गए। और फिर से जब मुझे फिर से मौका मिला, जब रिवर्सल ये फिर से हुआ, तीन चार कंफर्मेशन थे एंड फिर मैंने आपको लेवल दिया था। ये टेलीग्राम चैनल के अंदर सेकंड ट्रेड का भी मैं आपको लेवल एक बार दिखा देता हूँ, जो कि मैंने आपको कितनी बजे दिया था आप देख सकते हो इसके अंदर। एंड ये जो सेकंड ट्रेड था मैं आपको दिखा देता हूँ, ऑलराइट, ये जो मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा ऊपर रह गया होगा। निफ्टी के अंदर जो मैंने आपको ट्रेड दिया था ये निफ्टी देख सकते हो, ठीक है। निफ्टी में अगर यहाँ पर आप देखोगे तो एग्जैक्टली मैंने आपको बताया था निफ्टी सेल एट सत्रह हज़ार आठ सौ पिचासी, ठीक है, सत्रह हज़ार आठ सौ पिचासी का मैंने लेवल आपको बताया था। एंड एग्जैक्टली इस, इसी कैंडल के अंदर मैंने खुद भी सेल किया था और इसी कैंडल के अंदर आपको भी बोला था कि यहाँ पर आप सेल कर सकते हो। और उसके बाद देखो टारगेट काफ़ी बड़े टारगेट थे हमारे, ये जो ये सारे टारगेट मैंने बता रखे थे, ये सारे टारगेट लेवल है। एंड जिस तरीके से प्राइस नीचे की तरफ कंटिन्यू करती गई हम इसको होल्ड। अब प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारे लोगों ने ट्रेड भी लिया होगा लेकिन प्रॉब्लम उनके साथ एक होती है वो होल्ड नहीं कर पाते जब उनका प्रॉफिटेबल ट्रेड बन रहा होता है। अब बहुत सारे जैसे मैं इसको यहाँ से लगाकर यहाँ तक होल्ड कर पाया, ठीक है, लेकिन कुछ लोग होंगे यहाँ फर्स्ट टारगेट पर ही एग्जिट कर गए होंगे, कुछ लोग डर के कारण दो चार पॉइंट में ही एग्जिट कर गए, कुछ लोग यहाँ पर ही एग्जिट कर गए होंगे। तो ये चीज़ें आपको एक दिन में नहीं आएगी, ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस के साथ आएगी, धीरे धीरे आएगी। जब मार्केट आपकी डायरेक्शन में चलता है, आपकी कंडीशन के हिसाब से चलता है, तो वो मार्केट आपको बड़ा पैसा बना कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं रिस्क टू रिवॉर्ड की बात करूँ तो सेकंड ट्रेड का रिस्क टू रिवॉर्ड हमारा क्या रहा है हम देख लेते हैं, क्योंकि स्टॉप लॉस मेरा यहाँ पर था थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस मान के चल रहे थे and obviously one is to two point twenty nine, two point thirty nine, यानी कि काफ़ी अच्छा, यानी कि one is to two point fifty का भी रिस्क टू रिवॉर्ड, यानी कि ढाई का रिस्क टू रिवॉर्ड भी देखोगे तो काफ़ी अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड हमारा यहाँ पर है। यानी कि अगर मुझे यहाँ पर अगर सौ रुपये का लॉस था तो मैंने जो है ढाई सौ रुपये कमाए, आप ऐसा मान सकते हो, ठीक है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे अगर मुझे हज़ार रुपये का रिस्क था तो उसके बदले मैंने ढाई हज़ार रुपये कमाए। ये चीज़ आप इस तरीके से रिस्क रिवॉर्ड को काउंट कर सकते हो। तो काफ़ी बड़ा रिस्क टू रिवॉर्ड रहा। पहला जो स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा था लेकिन सेकंड रेट का काफ़ी अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड हमारा रहा है, ठीक है। I hope कि ये सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही है किस तरीके से हमको ट्रेड को प्लान करना होता है, और जो ट्रेड मैं आपको देता हूँ वो सारे ट्रेड मैं खुद भी एग्जीक्यूट करता हूँ और सारी चीज़ का लॉजिक आपको पूरा समझ में आया होगा किस तरीके से ट्रेड का लॉजिक रहा। चलिए नेट टू नेट हम प्रॉफिट या लॉस में रहे वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर मैं पोजीशंस में जाऊंगा एंड यहाँ पर आज का जो देखोगे नेट टू नेट प्रॉफिट हम देखेंगे तो एक हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट, यानी पहले ट्रेड के अंदर मुझे लॉस कितना हुआ, ऑलमोस्ट सात सौ आठ सौ रुपये का आप लॉस मान सकते हो, ठीक है। जिसमें आपको एग्जैक्टली काउंट करके भी हम देख लेते हैं, ऑलमोस्ट बारह पॉइंट का लॉस है तो आप देख सकते हो बारह इंटू पचास कर लेते हैं, बारह इंटू पचास तो मुझे सिक्स हंड्रेड के आसपास, यानी सिक्स हंड्रेड प्लस कुछ को पॉइंट में है कुछ इसका आप मान सकते हो ब्रोकरेज वगैरह, इस तरीके से सात सौ रुपये के आसपास का लॉस रहा है। एंड उसके बाद जो है मुझे यहाँ पर एक हज़ार के नेट टू नेट हम प्रॉफिट में, तो सेकंड ट्रेड के अंदर जो हमारा प्रॉफिट रहा है वो ऑलमोस्ट सोलह सौ रुपये, सोलह सौ सत्रह सौ रुपये के आसपास का हम नेट टू नेट इसके अंदर प्रॉफिट में थे सेकंड ट्रेड के अंदर। और ओवरऑल नेट टू नेट देखें तो हम जो है प्रॉफिट में रहे एक हज़ार रुपये के आसपास, एक हज़ार पैंतालीस रुपये के आसपास हमने जो है प्रॉफिट बुकिंग करी है। I hope कि ये सारी चीज़ें क्लियर कर चुकी। नेट टू नेट आपको एक समझना है, बस नेट टू नेट आपको डे एंड जो है प्रॉफिट के अंदर करना है, बस इतना चीज़ आप मान के रखो, ठीक है। क्वांटिटी किसी की अब ज़्यादा हो सकती है, किसी की कम हो सकती है, क्वांटिटी का कोई मैटर नहीं, ये सब आपकी साइकोलॉजी का गेम है। एंड बस आप चाहो कोशिश करो कि नेट टू नेट जो डे एंड है वो आपका जो है प्रॉफिट में रहे, बस इतना कोशिश करो तो आप जो है धीरे धीरे सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाओगे। एंड ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस के साथ आएगी, धीरे धीरे आएगी, एक दिन में मेरे कहने से या फिर आपके कहने से कुछ नहीं होगा, ये एक्सपीरियंस के साथ ही सारी चीज़ें, ये एक्सपीरियंस का खेल है, ठीक है। इसके अलावा भी कोई भी डाउट रह जाता है डेफिनेटली एक बार और मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। बहुत लोग, बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर रिफ्रेश कर लो, रिफ्रेश कर लो, तो फिर से एक बार और रिफ्रेश करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो एक हज़ार पैंतालीस का नेट टू नेट हम प्रॉफिट में रहे। अभी हम बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। टेलीग्राम चैनल के अंदर जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है वो सारे लोग इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पर मैं कोई भी ट्रेड लेता हूँ, ट्रेड लेने से पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ। एंड बहुत सारे प्रॉफिट आप यहाँ पर आप अच्छे जुड़े रहोगे तो डेफिनेटली आपको लोगों को प्रॉफिट होने वाला है, ठीक है। इसके अलावा दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, आप लोगों के लिए मैंने अभी एक कोर्स लॉन्च किया है एंड काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट आपको इस कोर्स के अंदर मैं दे रहा हूँ, ठीक है। डेफिनेटली आप कह सकते हो कि आपका जो एक स्टॉप लॉस होता है nifty के अंदर, हमारा एक स्टॉप लॉस हम थर्टी पॉइंट का मान के चलते हैं, तो प्रीमियम के अंदर भी अगर वो थर्टी पॉइंट हम काउंट करें, क्योंकि नेट टू नेट अगर प्रीमियम के अंदर भी थर्टी पॉइंट का लॉस होता है, ऑलमोस्ट एक लॉस के एक ट्रेड के साथ हमको पंद्रह सौ रुपये का लॉस, या फिर निफ-, bank nifty के अंदर करें तो एक ट्रेड के अंदर दो, दो हज़ार रुपये का मिनिमम लॉस हम मान के चलते हैं, ठीक है। किसी भी ट्रेड को लेने से पहले इतना हम मिनिमम जो है स्टॉप लॉस लगाते हैं। तो ये जो मैंने कोर्स लॉन्च किया, आपका एक स्टॉप लॉस से भी कम का कोर्स है, इसकी जो प्राइस है पच्चीस सौ रुपये मैंने रखी है। और अभी आप जो है, अभी अगर आप इसको इनरोल करते हो तो सिर्फ वन थाउजेंड के अंदर जो है आपको ये मिलेगा। ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट का ऑफ अभी आपको इस पर चल रहा है, ठीक है। सिक्सटी परसेंट का ऑफ है। ये जो ऑफर है बाद में आपको कभी नहीं मिलने वाला, इतना लिमिट, ये लिमिटेड टाइम पीरियड का ऑफर है। एंड इसके लिए डिटेल, ज़्यादा डिटेल के लिए आप टेलीग्राम चैनल के अंदर ज्वाइन कर सकते हो, जो लोग अभी तक नहीं जुड़े। एंड जिनको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मुझे व्हाट्सअप कर सकता है। WhatsApp Number आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अदरवाइज टेलीग्राम के अंदर इस पोस्ट के अंदर भी मुझे है जो ये है जो नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। किस तरीके से इनरोल करना है, सिंपली आप इसको इस प्राइस को जो है जैसे ही मुझे पे करोगे, यूपीआई आईडी मेरा यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे इस यूपीआई पर मुझे पे करोगे, पे करने के बाद आप मुझे जैसे स्क्रीनशॉट भेजोगे तो यहाँ पर मैं आपको एक लिंक दूंगा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल की, वहाँ पर आपको सारे कोर्सेस मिल जाएंगे। एंड डेफिनेटली ये जो है, ये जो मैं वहाँ पर सिखाने वाला हूँ, आपका फर्स्ट एक मेरा कोर्स का जो पहला ही वीडियो आप देखोगे उसी में आप बोलोगे कि सर हमारी जो फीस है यहाँ पर वसूल हो चुकी है। इतना डिटेल में डीप नॉलेज में आपको सिखाने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें, और आने वाले टाइम के अंदर बहुत सारे अपडेट भी आपको आने वाले मिल, यहाँ पर मिलते रहेंगे।
तो मिस मत करो, ये आने वाले कुछ टाइम के बाद ये जो प्राइस है इसकी प्राइस भी बढ़ जाएगी, यानी कि कोर्स की प्राइस पच्चीस सौ से बढ़कर ऑलमोस्ट पाँच हज़ार के पास में चली जाएगी कुछ टाइम बाद, और ये ऑफर आपको बाद में नहीं मिलेगा। तो लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर है, प्लस लाइफ टाइम एक्सेस है, इसका कोर्स का एक्सेस आपके पास लाइफ टाइम रहेगा। सारी डिटेल आपको यहाँ पर कोर्स की जो है टेलीग्राम चैनल के अंदर मिल जाएगी, प्लस व्हाट्सअप आप कर सकते हो। I hope कि पूरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट्स में जरूर बताएं। पूरा लॉजिक आप समझे होंगे, प्लस ट्रेड आपने जिन लोगों ने टेलीग्राम चैनल के अंदर जुड़े हुए ट्रेड किया होगा, आप कितना होल्ड किया है, कितने लोग कितना पॉइंट निकाल पाए, ये सबकी अपनी अपनी साइकोलॉजी पे डिपेंड करता है, ठीक है। सो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.